अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Homemade Buttersctoch cake की रेसिपी, जिसे हम घर में ही विदाउट ओवन बनाएंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। पास ही बेल आइकन के बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।
चलें जी, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं चार अंडे, जिन्हें मैं इलेक्ट्रिक बीटर के साथ बीट करूँगी। अंडे जो हैं वो रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए, ज़्यादा ठंडे नहीं होने चाहिए, जैसे कि लोग अक्सर करते हैं कि फ्रीज़र में रख देते हैं और उसके बाद आप लोग इस तरह से उन्हें बीट करना स्टार्ट कर देते हैं। जो केक होता है वो अच्छे तरीके से बेक नहीं होता है, तो इसलिए रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए। ये देखिए यहाँ पे जो है मैंने इनको अच्छे तरीके से बीट कर लिया है। यहाँ पे मैं ले रही हूँ आइसिंग शुगर जो कि है वन कप, और हम एक साथ इसमें डाल के बीट नहीं करेंगे, ऐसे थोड़ी थोड़ी डाल के हम इसमें बीट करेंगे। ये देखिए मैं इसमें थोड़ी थोड़ी डाल के इसको बीट कर रही हूँ। शुगर ऐड करने के बाद भी हम इसे तीन से चार मिनट अच्छे तरीके से बीट करेंगे ताकि जो ये मिक्सचर है वो अच्छे से फ्लफ़ी से फॉर्म में आ जाए। ये देखिए यहाँ पे जो है ये बीट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वनीला एसेंस। ये देखिए जी, हमने यहाँ पे एक चम्मच के बराबर जो वनीला एसेंस है वो इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसे पाँच से छः सेकंड के लिए मज़ीद इलेक्ट्रिक बीटर के साथ बीट करेंगे। देखिए जी, यहाँ पे जो मिक्सचर है वो एकदम से तैयार हो चुका है। देखिए पाँच से छः सेकंड हो गए हैं मुझे इसे मज़ीद बीट करते हुए। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है जिसमें मैंने एक स्टैंड रखा है और यहाँ पे मैं इसे प्री हीट होने के लिए रख दूँगी। ये देखिए जो मिक्सचर जो है वो इस तरह से रेडी हुआ है। अब हम इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो है वो ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने एक कप के बराबर ही मैदा लिया है। अब मैं इसे हाथ की मदद से ही फोल्ड करूँगी इस तरह से। इसे हम बीटर की मदद से फोल्ड नहीं करेंगे। देखें अब यहाँ पे मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच के बराबर बेकिंग पाउडर और अब हम इसे हाथ की मदद से मिक्स करना स्टार्ट कर देंगे। बिल्कुल आराम आराम से आपने इसे मिक्स करना है, अच्छे तरीके से आपने इसे मिक्स करना है ताकि इसमें कोई लम्स नहीं रह जाएं, कोई गिटलियाँ वगैरह या कुछ इस तरह का नहीं होना चाहिए। ये देखिए यहाँ पे जो मैंने मिक्सचर जो है उसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। यहाँ पे मैंने लिया है केक मोल्ड, जिसको मैंने पहले से ही ऑयल के साथ ग्रीस करके रख लिया था। अब मैं मिक्सचर जो है वो इसमें ऐड कर रही हूँ।
देखिए जी, तमाम मिक्सचर जो है मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब दो से तीन बार हम इसे इस तरह से टैप कर लेंगे ताकि तमाम बबल्स जो हैं वो रिमूव हो जाएं। अब ये जो कढ़ाई जिसे मैंने पहले से प्रीहीट होने के लिए रख दिया था, अब मैं इसमें केक जो है वो बेक होने के लिए रख दूँगी। यहाँ पे हम इसे पैंतालीस मिनट के लिए बेक होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखें जी, पैंतालीस मिनट हो चुके हैं। केक जो है वो अच्छे तरीके से बेक हो चुका है। यहाँ पे हम किसी भी वुड स्टिक की मदद से हम यहाँ पे चेक कर लेंगे। ये देखें, बिल्कुल नीट एंड क्लीन आई है। इसका मतलब ये हुआ कि केक जो है वो अच्छे तरीके से बेक हो चुका है।
यहाँ पे लिया मैंने एक पैन, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक कप के बराबर शुगर। ना तो हम इसमें पानी ऐड करेंगे ना ऑयल, सिर्फ इसे शुगर को हम लोग हल्की आंच पे मेल्ट होने देंगे और इस तरह से हिलाते जाएंगे। ये देखें, यहाँ पे शुगर जो है वो मेल्ट होना स्टार्ट हो गई है। ये देखें, आपने इसी तरह से चम्मच जो है वो हिलाते जाना है ताकि इसमें कोई गिटलियाँ वगैरह नहीं बन जाएं। ये देखें, शुगर जो है वो मेल्ट हो चुकी है यहाँ पे। हम मज़ीद इसे दो से तीन मिनट तक इस तरह से पकाएंगे। ये देखें, यहाँ पे जो है वो बिल्कुल शुगर जो है वो मेल्ट हो गई थी, तो मैंने इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो ऐड कर दिए हैं। अब मैं इन्हें मिक्स करूँगी। यहाँ पे मैंने एक प्लेट ली है, आप कोई भी और बर्तन ले सकते हैं। मैंने इसे ऑयल के साथ ग्रीस कर लिया था। अब ये जो मिक्सचर है मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये देखें, और इसे प्लेट में अच्छे तरीके से फैला दूँगी। ये हम लोग जिस तरह मार्केट से लेते हैं ना चिक्की, चिक्की बनती है वो अलग अलग ड्राई फ्रूट्स की होती है, तो मैंने इसमें मिक्स फ्रूट्स डाल के चिक्की बनाई है। ये देखिए, यहाँ पे हम इसे अब ड्राई होने देंगे। ये देखिए, यहाँ पे जो केक है वो अच्छे तरीके से ठंडा हो चुका है और यहाँ पे मैंने उसके तीन पीसेस कर लिए हैं। यहाँ एक बाउल में ली है मैंने डेढ़ कप के बराबर व्हिपिंग क्रीम। अब हम इसे इलेक्ट्रिक बीटर के ज़रिए व्हिप करेंगे। इसे पाँच से दस मिनट लग जाते हैं व्हिप्ड होने में। देखिए, मौसम थोड़ा ठंडा है तो यहाँ पे इसे हम लोग कोई भी पानी या बर्फ़ वगैरह का इस्तेमाल नहीं करेंगे, ये ऐसे ही इजीली व्हिप्ड हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने केक का एक पीस लिया है, उसे यहाँ पे रखा है। अब इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी शुगर सीरम। आपने फुली इस पीस के ऊपर शुगर सीरम अच्छे तरीके से ऐड करना है। देखिए, चारों तरफ से शुगर सीरम जो है वो मैंने इस पर ऐड कर दिया है। अब मैं इस पर व्हिपिंग क्रीम लगाऊंगी। आप चाहें तो स्पैचुला की मदद से भी इस पर व्हिपिंग क्रीम जो है वो ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसे सारी साइडों से जो है वो व्हिपिंग क्रीम को अच्छे तरीके से लेवल कर लिया है। देखें, अब हम इसके ऊपर जो चिक्की हमने बनाई थी उसे मैंने क्रश कर लिया है, वो अब मैं इसके ऊपर ऐड करूँगी। इसके बाद हम केक का दूसरा पीस लेंगे, वो इसके ऊपर ऐड करेंगे। देन वही प्रोसीजर हम अप्लाई करेंगे। हम इसके ऊपर शुगर सीरम जो है वो अच्छे तरीके से ऐड करेंगे सारी साइडों पे। अगेन व्हिपिंग क्रीम लगाएंगे। देखिए व्हिपिंग क्रीम लगाने के बाद हम इसे फिर से अच्छे तरीके से लेवल कर लेंगे। देखिए वो चिक्की जो हमने क्रश की हुई थी वो हम दूसरी बार फिर इस पर ऐड करेंगे। और उसके बाद जो लास्ट पीस है केक का, थर्ड पीस, वो हम इसके ऊपर रखेंगे और शुगर सीरम ऐड करेंगे। देखिए अच्छे से शुगर सीरम ऐड करने के बाद इसको भी हम व्हिपिंग क्रीम लगाएंगे। इसे सारी साइडों से इसे अच्छे तरीके से कवर करेंगे। ये देखिए इस तरह से व्हिपिंग क्रीम जो है वो लग चुकी है। अब हम इसे लेवल करेंगे। ये देखिए यहाँ पे हम इसे साइडों पे भी व्हिपिंग क्रीम लगाएंगे। देखिए अब हम इसे तमाम साइडों पे अच्छे से व्हिपिंग क्रीम के साथ इसको कवर करेंगे सारे केक को। देखिए इसी तरह से आप पाइपिंग बैग के ज़रिए अच्छे से व्हिपिंग क्रीम जो है वो सारी साइडों पे लगा लेंगे। आप बाद में किसी नाइफ़ की मदद से या स्क्रैपर की मदद से अच्छे से आप इसको नीट कर सकते हैं। ये देखिए आप नाइफ़ ले लें या आप कोई भी चीज़ लें, स्क्रैपर लें, कोई भी कार्ड, कोई भी पेपर, आप इससे हार्ड पेपर जो होता है वो यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास स्क्रैपर या कुछ इस तरह की नाइफ़ नहीं है तो। ये देखें यहाँ पे चारों साइडों से हम लोगों ने नीट कर लिया और हम इसे ऊपर से भी इस तरह से नीट कर लेंगे। ये देखें यहाँ पे जो एक्स्ट्रा क्रीम है वो हम इसको नीट करते जाएंगे और इसे बाउल में ऐड कर देंगे। ये देखें अब यहाँ पे जो चिक्की है जो हमने क्रश की हुई थी वो अब हम इसकी साइडों पे अच्छे तरीके से लगा देंगे। ये इस तरह से केक की तमाम साइडों को हम इस क्रश की हुई चिक्की के साथ जो है वो अच्छे से कवर कर देंगे। ये देखें जी यहाँ पे जो चिक्की है वो केक की तमाम साइडों पे जो है वो कवर हो चुकी है। देखिए यहाँ पे मैं छोटे छोटे से फ्लावर्स बना रही हूँ। आप केक की डेकोरेशन अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये देखें इसी तरह से तमाम साइडों से मैं इस तरह से फ्लावर्स बना दूँगी।
देखिए यहाँ पे अब जो चिक्की है वो मैं इस पर थोड़ी थोड़ी करके ऐड कर रही हूँ। अब नेक्स्ट फिर इसके अंदर हम राउंड शेप में इसी तरह से छोटे छोटे से फ्लावर्स बनाएंगे। और इसके अंदर मज़ीद में जो चिक्की है वो इस पर ऐड करूँगी। ये देखिए यहाँ पे जो केक की डेकोरेशन है वो कंप्लीट हो चुकी है। जो हमने चिक्की बनाई थी उसके दो दो पीसेस थे वो मैंने इस तरह से रख लिए थे, वो भी मैंने इसके ऊपर इस तरह से ऐड कर दिए हैं। लेकिन जी Homemade Buttersctoch cake जो है वो रेडी हो चुका है। I hope आपको ये रेसिपी जो है पसंद आई होगी। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे इसका फ़ीडबैक दीजिएगा।